वेल्कम टु कविता जिंदोरी जायका आज हम बना रहे हैं हरे धनिय की चटनी इसे आप कचोरी समोसा पराठा या खमन के साथ भी खा सकते हैं इसे बनानी के लिए हमें चाहिए 100 ग्राम हरा धनिया, 5 हरी मिर्च, 2 कलिया लसुनकी, आदा चम्मज जीरा पाउडर, आदा चम्मज नमक सबसे पहले हम हरे धनिय को मिक्सर के जार में डाल देंगे इसमें हम हरी मिर्च को भी रफली चॉप करके डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे जीरा पाउडर भी डाल लेंगे, इसके अंदर हम दो चम्मज पानी डालेंगे इसमें चॉप्ड लसुन भी डाल देंगे, अब इसे पीस लेंगे चटनी तयार है आपको हरे दनी की चटनी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीस देखने के लिए मेरे चिनल को सब्सक्राइब कीजिए